Imran Saifi motivational technology में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली हमारी हर वीडियो आप लोगों को प्राप्त हो सके। दोस्तों, ये आज का न्यूज़पेपर है जो कि मैं आपको वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ और जिसको मैं अब अब आपको पढ़कर बताऊँगा। गंगा एक्सप्रेसवे पर यात्रियों को मिलेगी उत्कर्षण सुविधाएँ। मेरठ से प्रयागराज तक बनने वाला गंगा एक्सप्रेसवे पर यात्रियों को उत्कर्षण सुविधाएँ प्राप्त होगी। साथ ही एक्सप्रेसवे को जल्द जद में आने वाली जिलों में औद्योगिकरण को रफ्तार भी मिलेगी। उत्तर प्रदेश के औद्योगिक विकास मंत्री सतीश महाना ने यह बात मंगलवार को गंगा एक्सप्रेसवे परियोजना के कार्य बंधन की समीक्षा बैठक में कही। उन्होंने कहा कि गंगा एक्सप्रेसवे के निर्माण से जुड़ी सभी गतिविधियों में तेजी लाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने यह भी कहा कि कैबिनेट में पास कराने वाले सभी प्रस्तावों को जल्द अंतिम रूप दे दिया जाए। बैठक में एक्सप्रेसवे को पीपी मॉडल पर बनाने के मुद्दे पर भी चर्चा की गई। छह लेन का होगा एक्सप्रेस, 120 किलोमीटर की रफ्तार से चलेगा वाहन। श्री महाना कहा कि गंगा एक्सप्रेसवे की लंबाई लगभग पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर होगी। यह एक्सप्रेसवे छह लेन का होगा और इसे आठ आठ तक विस्तृत किया जा सकेगा। इसमें 120 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से वाहन चल सकेंगे। इसके किनारे शाहजहांपुर के समीप हवाई पट्टी का निर्माण, गंगा नदी पर 900 मीटर एवं रामगंगा नदी पर 700 मीटर पुल प्रस्तावित है। इस एक्सप्रेसवे पर मेरठ एवं प्रयागराज में एक एक टोल प्लाजा और इसमें पंद्रह रैंप टोल प्लाजा का निर्माण किया जाना है। साथ ही एक्सप्रेसवे के किनारे नौ जन सुविधा परिसर का भी निर्माण कराया जाएगा। इस परियोजना की कुल अनुमानित लागत छत्तीस करोड़ चार सौ करोड़ रुपए है। इसमें से भूमि अधिग्रहण के लिए नौ करोड़ दो सौ पचपन करोड़ रुपए व्यय होगी। मंत्री ने बताया कि आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर टोल टैक्स का एक मुश्त बेच पर मोनेटाइजेशन के जरिए पैंतालीस सौ करोड़ रुपए मिलेंगे। पीपी मॉडल पर मांगे जाएंगे प्रस्ताव। अवनीश आवास यूपीडीए के सीईओ अवनीश कुमार अवस्थी ने प्रस्तुतिकरण देते हुए बताया कि परियोजना का जितर जिलेदार अलाइनमेंट परियोजना का अनुमानित लागत को कैबिनेट के पास कराया जाएगा। धन जुटाने की पीपी मॉडल पर निर्देशन प्रस्ताव ईओ यानी रुचि की अभिव्यक्ति है, मांग मांगी जाएगी। इसके लिए प्रक्रिया का ड्राफ्ट कैबिनेट से मंजूर कराया जाएगा। यूपीडीए के लिए तकनीकी सलाहकार, वित्तीय सलाहकार, स्टाम्प ड्यूटी माफ करने में विदेशी निवेश की संभावना तलाशने के लिए उच्च स्तरीय मंजूरी ली जाएगी।